जब जब हिंद बाव को भूले आये विपदमहान बाई तूटे धर्ची कोई मिटे ही धर्मसुस्तान हम जाती भाषा प्रांत के अगरा पिच्रभेज से हम करेंगे तो तो हम कटेंगे तो इसलिए ये कता अवश्चक किसी भी राटर के राटर याट तो संग ने हरी जंडी दे दी है योगी के फॉर्मूले को योगी के नारे को नारा बटेंगे तो कटेंगे वाला और इसके जरीए फॉर्मूला हिंदूों को एक जुट रखने का फॉर्मूला जाती सियासत के चक्रव्यू को तोड़ने का भी फॉर्मूला जिस पर चल कर बीजे पी ना सिर्फ अपने भूद को और मजबूत कर सकती है बलकि हिंदूत्यों के एजेंडे पर सत्ता में लंबे समय तक बनी भी रह सकती है योगी का ये नारा और फॉर्मूला अब टेस्टेड भी है हर्यारा में उमीदों के उलट इस नारे ने कमाल किया सत्ता से बाहर जाती दिखी बीजे पी ने रिकॉर्ड हैट्रिक जड़ दिया इसके बाद तो तैय हो गया कि विपक्ष की जाती वाली सियासत का चक्रव्यो योगी का ये नारा और फॉर्मूला ही तोड़ सकता है इसलिए आप सीधे सीधे संग से संदेश आया है कि बटेंगे तो कटेंगे नारा वेमनस से वाला नहीं बलकि एकता बरहने वाला है स्लोगन कुछ में कटेंगे बटेंगे जो भी कहें स्पिरिट क्या है हिंदु समाज़ एकता से एकात पता से नहीं रहेगा तो इतियास कहता है आप हम तो कहते हैं जब जब हिंदु बाव को भूले आए विपदमहान भाई तूटे धर्ची कोई मिटे ही धर्मसुस्तान या मरगीत है संग का ये संदेश यूही नहीं आ गया हर्यारा के चुनावी नतीजों के बाद और यूपी महराष्ट के चुनाव से पहले मत्रा में योगी और संग प्रमुग भागवत की बैठक हुई सुत्रों के मुताबिग बंद कमरे में ये बैठक करीब आदे घंटे चली जिसमें योगी ने संग प्रमुग के सामने अपनी बाते दिल खोल कर रखी बहुत मुम्किन है कि इस बैठक में हिंदू वोट बैंक को जात्यों में ना बटने देने पर चर्चा हुई हो और हर्याणा को नजीर मान कर ये तए हुआ हो कि हिंदूों को एक जोट रखना है तो संदेश देना है कि बटेंगे तो कटेंगे इसलिए संग के सौ साल पूरे होने पर प्रेस कॉन्फेंस हुई तो जोशोर से योगी के इसनारे का समर्थन कर दिया क्या हिंदुबाव को भूले आए विपदमहान बाई तूटे धर्ची कोई मिटे ही धर्मसुस्तान हम जाती भाषा प्रांत के अगरा पिच्रभेज से हम करेंगे तो तो हम कटेंगे तो इसलिए ये कता अवश्यक है किसी भी राटर के राटर ये था रास्क से बढ़ करके कुछ नहीं हो सकता और रास्क तब ससकत होगा जब हम एक रहेंगे नेक रहेंगे तभी नेक रहेंगे बटेंगे तो कटेंगे बीच चुनाव संग का ये संदेश इसलिए भी बड़ा है क्योंकि इससे एक सिगनल मिला है कि बीजेपी आगे किस रणीती से चुनावों में जाएगी सामने यूपी में 9 सीटों पर उप चुनाव है, महराश्ट में विधान सबा चुनाव है, 9 सीटों पर हिंदूों को एक जुट तो किया ही जा रहा है महराश्ट में भी कई उमिद्वार मान करने लगे है कि उनके इलाके में योगी की रहनी रखी जाए ये तस्वीर देखिए जब मुंबई की सरकों पर योगी के बटेंगे तो कटेंगे नारे वाले पोस्टर लग गए थे जाहिर है, बीज चुनाव संग के इस संदेश के बाद बीजेपी हिंदूों को एक जुट करने वाली रणनी थी और इस बटेंगे तो कटेंगे वाले नारे के साथ मजबूती से आगे बर सकती है फिर बहुत मुम्किन ये भी है कि महराश्ट के चुनावी मंचों से योगी की दाहार और उनके इस नारे की गूल्च जादा सुनाई दे इसका टेलर या यू कईये की विपर्च में बॉकलार्ट भी दिखने लगी है कॉंग्रेस सारोब लगा रही कि आरेश्स का मनसूभा धुवी करण का है और योगी का ये जुमला महराश्ट में नहीं चलेगा यह RSS का हमेशा से मनसूबा धुवी करण की राजनीत करने कर रहा है बटवारे की बात करने कर रहा है मुझे नहीं लगता है महराश की जमीन एक अलग तरह की है महराश के जनता का विचार एक अलग तरह का है च्छत्रपति शिवाजी महराज, शाहु महराज, बाबा सहब अंबेटकर और ऐसे महापुरुशों का राज है उनकी विचारधारा यहाँ पर चलती है उनकी विचारधारा को मानने वाले लोग महराज में रहते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि RSS अपने मनसूबे में पूर होगी करो समाज में धर्म धर्म में भेद करो समाज में भेद करो जाती में भेद करो यह इसके लिए उनको योगी चाहिए लेकिन हमारी कॉइंस्टिशन बोलती है कि सब समान है कॉंग्रेस की इस बोकलाइड की बज़ा भी है योगी आदितनाथ ने हर्याणा में 13 रह लिया की जिसमें 9 सीटों पर बीजेपी उमिदवार जीते यानी करीद 70 फीसदी का विनिंग परसेंट है जमु कश्मीर में योगी ने चार ने लिया की और चारोई जगों पर बीजेपी उमिदवारों को जीत मिली यानी 100% का स्टाइक रे अब सबार यूपी उप चुनाव का है महराश्ट विधान सबा चुनाव का है बीजेपी और संग को पता है कि इन दोनों चुनावों में काम्याबी मिली तो एक बार फिर से राजनीतिक तोर पर हलाद बीजेपी के लिए 2019 जीत जैसे हो जाएंगे 24 के जुनावी जटकों से पार्टी उबर जाएगी इसलिए संग ने कमर कसली है और बीजेपी तैयार है हिंदू को एक जुट करने वाले नेक्स चैप्टर के लिए जो खुलने जा रहा है देश के सबसे बड़े सूबे यूपी और महराश्ट के चुनावों में ब्यूरो रिपोर्ट टाइम स्राउन अभर तो चलिए आपने रिपोर्ट देखी सवाल है कि हिंदू एक जुटता की बात हो रही ही तो इससे दिक्कत क्या है और क्या यह जाती सियासत की काट है क्या आपका परिशे में आज की मेंवान उसे कर बाता हूँ आर्पी सिंक भात लिएं के नेता प्रवक्ता और जेश वस्थी पलिटिकल अलेस्स के तोर पर फ्रोफेसर धर्मेंद्यंयद एस्ट के नेता प्रवक्ता दानेश उरतुषिई म एक जूथ होता है तो इससे दिक्कत है क्योंки हर जैंगे हर्याना वाल हो जाएगा राकेश जी ये तो सब अपने अपने दिमाग और जो भाजपा का जो दिवालियपन का दिमाग है उसकी देहन है देखिए कोई भी हो कोई भगवान नहीं होता कि किसी ने कह दिया तो वो या तो सुप्रिम कोर्ट का जज कह तो वो कानून बन जाता है अनुमान और आईडिये लगते हैं तो अनुमान और आईडिये के लिए राजनीत में अपनी अपनी पार्टी उसकी स्योगी पार्टी उसकी शेल कमपनिया उसके मुकोटे चेरे अपना अपने रणनीती बनाती है उन रणनीती के तहत वो कुछ भी बोल सकते हैं कभी भी बोल सकते हैं लेकिन बोलने वाले को देखना चाहिए कि कौन बोल रहा है नंबर एक तूसरी बात Congress नहीं आ तो कोई दिक्कत है ना कोई बात काई अब किसी आप आप किसी को बैठा के हमारे नेता हैं उन्होंने अपनी चर्चा करिए उन्होंने जैनुमिन चीजें कहीं जीए लेकिन अब और कोई किसी को इससे कोई फरक इस नहीं और मिस्साह जी और पूरी बाजपार सयोगी और पारे मुखमंतरी के बाद ही 47 सीटे जीती है हमारा वोट 12% बढ़ा है हरियाना में और 6 सीट से जाए अरे आपका वोट परसेंट बढ़ गया फिर भी आप सता से बार हो गए बीजेपी का आपके इसाफ से वोट परसेंट मजबूरी समझ में आ रही है करें क्या भाई अब तो संग भी इस नारे के साथ जुड़ गया सुनिए जरा नहीं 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 वह तो पहले से जुड़ा हुआ इनके आदर्स सयोगी जो एडी मसीन इडी सीविया इंकम टेक्स है उसका जीत का धन्यवाद अर्थ सेरा हुने देना चीए इनकी जीत कोई नहीं लोग सवा के चुड़ा में भी सी सीट और कम हो जी थी अब आपका अपना अखलन है आप अपना अखलन करिये देश का अपना अखलन है देश की जनता का अपना अखलन है पेसे वालों का अपना अखलन है हमारा अपना अखलन है लेकि जो आलोचना करिये सवाल उठाइए सर इस देश के वोटर्स का मज़ाग मत उड़ाइए आपको वोट नहीं देद गया तो यह आप नहीं कहा देंगे कि बाकी पूरा सिश्टम कराब है अंतरात्मा में जाकिये कि क्यों हार गये और कमसे का मर्याना की हार पर तो जाकिये ही और उ प्रापकेंड़ा क्या है यह तो सच है कॉंग्रस की नीती है कि वह समाज को बांटे समाज को बांटे और चनाव जीते ही और आज से लिए लगाता यह कॉंग्रस की नीती लिए और नहरूजी से लेकर इदरा गांदी लेकर इजी बांदी लेकर सोनिया गांदी अब रहुल हम चनाव में जाएं और इसमें चुपी बात दी है तो हर चनाव में कोिश करते हैं कि हम किस पकार से एक तब कर वोड किस xi पॐकस करते हैं वो क Но मुसलमन बूट कैसे ले ने कोशिच करते हैं कि हम किस पार से एक तपके का वोट कि हम तो मुष्लिम पार्टी है यह चपा उब आप किरपकर रिचेक कर लीजिए को क्षमीर बड़ा क्लियर कि उनकी कोशिश है कि हम किस पकार से हिंदू सवाज को बाते साध और हम किस पकार से मुथमाणा कठा करें इनकी राजीट उनकी राजीटी रही एक उरे सर अरे सर सुनिया आपको मैं जूट नहीं बोला मैं आपको अभी बेज़ता हूं वीडियो से कटिंग बेज़ता हूं जहां पर राहूल गान जी कह रहे जा कमलाजी ने बंद कमरे में करका था वो जो वीडियो सब्सक्राइब है इसमें कमलाजी दिकासा कि आप मोट डल दो वाकि हम फ्रॉट जीते हूं बोस्वान पर राश्ट की बात करें हम समाज को जोड़ चलेगए ठीक है कोशिच रेगी ही कैम आगे बाट ना समाज को समाज को बाट पर चलाओं सिसना सबसे बड़ा धरमा उने dor नहीं सो स्ट छना preconrika वह गणोर सुनियुने पूरे पूरे हिंदु स्माज को सिक्खों के खलाव खड़ा कर दिया और और चार्सो से अधिक याद है नियाद है सारे सारे सिखों का थंकवादी बदा लिया और बाद में चलाओं जीते यह तो इनकी लगाता है तो क्या तो लैव वाला ना रहा है हो मि इस देश में अगर हर जाती के लोग रहते हैं तो सब के लोग गोलना अपने मन में जहर रखना यह भारती जंदापाटी का इतिहास है तो यह बात बहुत अच्छी है कि योगी जी ने परिवार को इस अंदेश दे दिया कि अगर आप बटोगे तो कट जाओगे और उसी का नतीजा है कि उत्तर प्रदेश में लोग सभाचुनाव में परि पीडी में ओता है नहीं समझ में आता है जहां पर पीडी सोता है पीडीय का रोना रोने आ जागाते हैं मेरा सवाल नहीं दिया दो आप cinema भालगा और बो सबीसियां कृएं और और उसमें स्वाना और ने पृत स़ाइव और जाब देने रहाओ नियुक्त दिए पहरте में गवानि द रहे ये गायाँ जो लेकिन पहले मेरे सवाल का जवाद दीजिए थाका आदमी भरे मंच पर मुस्लिम एक्ता की बात करें छे साथ विदायक मिल जाएं तो पता नहीं क्या कर देंगे ये सब देख लें मा के दूद की ताकत देख लें तो ठीक है लेकिन अगर कोई संग अगर कोई पार्टी वो कहे कि हिंदू एक जूटा की बात तो आप कहेंगे ल नागरिक का दर्जा देता है और हर एक नागरिक को अ पने सुरक्षा अपनी द्लक्षा का अधिकार है इसके कोई नहीं है अज क्या अजे नएच मोधी थीक तो फिर बटेंगे तो कते यह हिंदू के ऐपिए नहीं कर रहे होते हैं अच्छा सम्विधान किता हो जाता लेकिन हिंदू की बात गलत है मुस्टिम घुटा की बाद ठीक है क्योंकि इनका वोट पर में कुछे साफ से चलता है पहली बात मुझे ऐसा लग रहा है पिछले कुछ दिनों से एक ता के खिलाफ नेरिटिव बनाए जा रहा है अब तक बच्पन से हम पढ़ते आ रहे थे, एक छोटी सी कहानी पढ़ते थे कि अलग अलग लखियां हैं, उनको कोई भी तोड़ सकता है, उसका गठ्ठा बना दिया गया तो कोई तोड़ नहीं सकता, बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं कि बाटो राजकरो की नीती पे चलते रहे और चुकि हम बटे हुए थे इसलिए गुलाम हुए ये पहली बार है जब कह रहे हैं कि नहीं बाटो बटे रहो अगर कोई ये कह रहा है कि बटो मत एक रहो भीया मैं किसी के बीच में तो बोलता नहीं हूँ किसको खलबली मच रही है तो वो बाद में बोल लेगा तो पहली बार मैं सुन रहा हूँ कि जो एकता के खिलाफ नहरेटिव बना रहे हैं अरे बचपन से बच्चों से ये पढ़ाया जाता है कि एकता में बल है सब एक रहो और योगी जी ने तो कहा एक रहो एक रहेंगे ने नेक भी मत बनो ठीक है मैं मानता हूं कि नेक बनने का समाजवादी पार्टी जो आतंक वादियों को से आरो फटाने के लिए बाकाइदा कोर्ट में जाती है और कोर्ट का जजज कहता है कि आप अगर जाएंगे वहां आप इनको इनको सिर्फ क्या छुड़वाने के लिए बाद में आप इनको पजमिश्री भी देंगे उस पार्टी से आप क्या पेक्षा कर सकते हैं वो कभी एक बात करने हैं पीडिया देखो राकेश में किसी के बीच में नहीं बोलता है तो रुग जाईए पहले उनीजे जी की बात सुन लीजे फिर धर्मेंद्रियादो आ जा आँ ये आज इतनी बाखलाट क्यों है क्योंकि संग पूरी तरीके से समर्थर में अब ये लगने लगा है कि पूरा कैडर अब चुराओ में इस तरीकी अलग तरीके से स्ट्रटी बनेगी इसलिए बाखलाट है पूरा राकेश जी कैडर का सवाल नहीं है समूचा भारत वर सकता है लोग महसूस कर रहे हैं लोग अभी कर रहे हैं इस बात को राकेश जी एक बात बड़ी साथ सी प्र यह बोला वेकती बीच में बात बड़ी साथ ची किया रहा हूं मैं बिना किसी इफट के बठने के खिलाफ नेरेटिव चलाऊंगा बटेंगे नहीं कोई पीडिये नहीं कोई डीडिये नहीं समूचा समाज एक होगा समूचा समाज होगा पीडिये अपने आप में कभी खाम बना लेते हैं कभी एम वाई बना लेते हैं कभी कुछ बना लेते हैं कभी डीएम बना लेते हैं ये कहा ना कि मैं फिर आपके पास आजाओंगा बीच सेकेंड और सुन लीजिए फिर उसके बाद आप बोलीजिएगा राकेश जी बिना किसी इफेंट बट के कह रहा हूं समूचा समाज जब एक होगा क्या कहा योगी जी ने राष्ट प्रगती की धारा पर प्रगती के उस शिखर पर पहुँचेगा जहां आप तक हम कलपना करते रहें इसलिए बिना किसी इफेंट बट के एक रहने की और जहां पर एक नहीं रहे और जब भी एक नहीं रहे तब वहाँ पर हमने उन संकटों का हमने विदेशी गुलामी का हमने दंश भोगा है इसलिए बिना किसी वज़़ा की पुरे समूचे समाज को एक होना नी पर एक होगा दोजार चौबिस में चित्रकूट में पीडिये परिवार एक रहा पूरे उत्तर प्रदेश में इंडिया अगर बंदन को 43 सीटे मिली परिवार एक रहा और भारती जन्ता पार्टी को उसे कम सीटे मिली यह चर्म उतकर्स मुझे लगता है और निजे से को पता नहीं होगा इसके बारे में बताने की जरूत है आज समाज जाग गया है समाज अपने हक्ती बात समझ रहा है तो फिर यह तो पूरे चुनाओ के नतीजे की बात कर लीजिए चलिए ठीक है खैर आर पी सिंगे इसका जवाब देंगे मैं आउंगा उनिजे जिए जरा एक पहले दानिश क करती है आपकी पार्टी के नाम में मुस्लिमीन है चलिया आपका अधिकार भी है लेकिन अगर कोई हिंदू एक जुटा की बात पर तो नफरत कैसे फैलती है इसे देखे मैं आपको एक बात बताओं पांड़े जी सबसे पहली बात यह है कि यह जो चलावा है कि भाजपा औ इंडारेक्ली तमाम लोगों से आप एफिडेविट ले लीजिए समाजवादी पार्टी से पूछ लीजिए कि उत्तर प्रदेश में उनका कोई भी पद्दादिकारी जो है वो संग में ना जाता हो ऐसे हजारों नहीं लाखो लोग मिल जाएगी तो सबसे पहले तो यह दे क्लासिफिक राजनेटिक पार्टी के लिए काम करता हो तो बट अवियस है कि उसके विरोधी जो लोग है वो उसका विरोध करेंगे लेकिन फिर भी आपने देखा कि अपसे पहले चिडियमान लीजे के भारते जिंदा पार्टी का तो बहुत लगाओ है संग के साथ में ले दारी चीज़ में आपके सामने हैं कि सपा कॉंग्रेस सबको आप कह रहे हैं कि भाई तुम लोग आ रहे सिर्क के पीछे लगे हुए हो यह यह आपने एक अलग लाइन कीछ दी लेकिन मैं मैं आपकी आपी के पास वार समय दे रहा हूं मैं कह रहा हूं मेरे सवाल पर भी आ अब उसके बाद रह गई धर्म की एक जुकता तो वह जो वैख्या दूसरे जो पैनलिस कर रहे हैं कुछ परसेंट में उसमें इतफात रखता हूं क्यूंकि जो अधिकार मिला है वह नागरिक के तौर पे मुझे मिला है आपको मिला है आपका मजब आपको इजादत देता ह मेरा मजब मुझे इजादत देता है और अपनी सुरक्षा करना यह सबका अधिकार है तमाम लोग कर रहे हैं आप भी करिए हम भी कर रहे हैं क्यों ना करें आप अब आजबी ने राकेश जी राकेश जी इसको इतने संकीन रूप में नहीं देखा जा सकता बात यह है आपन प्रदेश में कहा कि इनका देखो भाई रिजल्ट आने तक अभी चुनाव हुआ बाइस में तो समाजवादी पार्टी के के इनको बदलना नहीं है इनको भेजना नहीं है कहीं भी इन पुलिस वालों को इनकारी इनका पहले हिसाब किताब बराबर करना है जो इस मानसिक्त से समविधान और लोकतंत्र की बात करता है राकिश जी उससे मैं क्या बहस करूँ यहां पर एक बात बड़ी साफसी है और बिना किसी हिचक के कह रहा हूं यह बात सिर्फ यहां की नहीं है आप अजय वर्मा जी कह रहे थे कि एक परसंट बारा परसंट बढ़ा है हिमाचल म कितना फरक था रिवन्त रेडी के टेलंगाना में कितना परसंट बढ़ा है वोट परसंट या तो वोट परसंट पर बात कर लेगी है या जीत हार पर बात कर लेगी है नहीं तरह से आप पहमाना नहीं दूनेंगे दरसल अबू आजमी जो कहने की बात कह रहे है ना वो सबसे बड़ा बेवकूफ बनाने की बात है महराश्ट की राजनिती में मैं ये कहता हूं कि अल्ला के रसूल से महुकत करने वाला कोई भी आदमी चाहे अमले नहीं भी होता तब भी वो सड़कों पे मैदान में था और बिलकुल बना रहे हैं जी जैसे चोर की दारी में तिनका होता है कोई किसी पार्टी का भी पार्टी अगर होता है तो पहले दूसरे को बोल देता है कि इस पार्टी का भी पार्टी है कॉंग्रेस पी बोल दिया बीस पी को बोल दिया और अपने आपको बचाने का प्रयास क पुरादेश में किसकी लडाई लडाएं यह तो पुरादेश देखता है तो पुरादेश देखता है पांडेश देखता हूं बारती इस देश में अकेले एक नेता थे जिनों ने दूआ यह पांडी आथे मां सहिए तो यहसे हैं तो प्रफ कर दो ने अचाहिएं ने आशा दानी शेक बात बताईए आरा हूं के जी आरा हूं के ऐगांगी दानी शेक बात बता है यह जो आप बोल दो यह कहीं इसलिए तो नहीं है कि आपके महाराशी यूनिट कह रही है भाई हमें भी गटबंदन में ले लो उधर से कोई जवाब आ रही जा है तो यह गुस्सा तो नहीं है इस बात दो दर असल दिक्कत यह है कि हम अपना काम इमानदारी से करेंगे और कर रहे हैं लेकिन यह जो लोग B team के लोग हैं अरे नहीं मैं कह रहा हूं जिस पर आप इतना गुस्सा उतार रहे हैं आप उन्हीं के गटबंदन में जाना चाहते हैं आप कहरें हैं बुला लो हमको शामिल कर लो मैं आपको एक बात बता हूं मुलायम सिंग याता हो अगर यह कहते हैं कि देव मह मनमोहन सिंग की सरकार को बचाने से लेकर के माराश विधानसभा में से राजसभा भेजने तक के लिए किसने किसका वोट मांगा था इन यह तमाम लोग घुटनों के बाद उवैसी साब के सामने खड़े हुए थे एक वोट की जरुए है और विधानसभा से राजसभा भी कांग्रिस के कंडिडेट को और मनमोहन सिंग की सरकार को भी बचाया एक वोट मैं बोल तो लूँ और दूसरी बात यह कि यह क्या करेंगे आप इनके पांच पांच उमीदवार जीते हैं वो दूसरी पार्टी में चले जाते हैं वो वैसी साब इतनी मेहनत करके जिधाते है कहीं पर जाकर के वो विधायक चुनाओ के वाद खतम हो जाते हैं कहां चले जाते हैं मालूम नी किस और पार्टी में चले जाते हैं तो यह तो हालत है तो किसकी बी पार्टी है यह बी पार्टी बी पार्टी कह करके यह शिव सेना किसकी बी पार्टी है उद्धव टाकरे क किये जहां पर राजनीती में विचार धरा का कहीं कोई नहीं साबरकर को गाली देने वालों के साथ अगर कोई शिव सिना का अंश खड़ा है सामने औरंगजेब की मजार पर मरस्या पढ़ने वालों के साथ खड़ा है जिसने गुरुगोबिन सिंग जी के दो चोटे शाहबजादों को जिन्दा दिवार में चिन्वा दिया था और इस देश में औरंगजेब रोड नाम दिल नई दिली में लगा रहा यह इस देश में लोकतंत्र की जो हकीकत वो यह है भाया हमें मुसल अलमानों से कोई हमें किसी शिकायत नहीं है लेकिन आप जब अपने आपको औरंगजेब के साथ जोड़ते हैं औरंगजेब को नायक मानते हैं ठीक है बोलिए आज़े बर्मा जी बोलिए तीस सेकंड आपको भी बोलिए फिर आरपी सिंग आता हूँ राकेश जी तू डाल डाल मैं पात पात ये भारत संबिदान से चलता हिंदू-मुस्लिम से किसाई बहुत पारसी सबको समानता का अधिकार है लेकिन एक एजेंडा देश की सरकार का और उन लोगों का जो गोट से किवचार दारा को चलाते हैं कि तू हिंदू-हिंदू कर म सोशल फैबरीक खतम बाट टैम ने का काम अजय वर्मजी यह यह आप अपने घिरेबान में नहीं जाकते हैं क्या कॉंग्रेस पार्टी के दर्जन बर ऐसे बयान में गिना दूँ शिंदे तक चाह चुका है कि कॉंग्रेस पार्टी की लाइन थी तो यह बात तब आपको नहीं समझ में आती है जब मुस्लिम मुस्लिम की बात करते हैं तो फिर तो आपको सिर्फ एक नागरी की बात करनी चाहिए तो आपने गिरेबान में तुरह सा जाक लिया करिए यह बात नहीं है यह बात एकता की बात चलेगी कुछ समय के लिए आप आ सकते हैं लेगिन पर्मानेंट नहीं आ सकते और यह विचार ने पर्मानेंट तो कोई हम लोग देगे आप ने वो निकर आपने जन संख्या जन संख्या किसमें होती हैं वो पॉपलेशन की संख्या दी थी अब बाट चलेगा है उदर चलिए आरपी सिंग को विलाज उलाकर गुसा इस नारे कारी है असल यड़ यह वजाए है और उपर से संग का साथ देखे अभी मुझे से पूर प्रवक्ता बड़े नारे जोड़ जोड़ से कह रहे थे कि देश को बाटने की बात करते हैं मैं तो अभी साविच कर देता हूं कि मैं तो कह रहा हूं कॉंग्रस आज मुस्लिम पार्टी हो गई है वो आपको अग्जामपल देता हूं असाम कंदर इनका एओडियाफ के साथ संजोता रहा कनारका कंदर इनका सब्सक्राइब के साथ संजोता था इसी पर से अभी हाल में वो पलके बिछाए बैटे थे इनके वो रेड़ी साब रेवंस रेड़ी साब तरन ऑवेशी साब के लिए गीत गारे से उनकी गुर्दान कर सब्सक्राइब को यह लग रहा है कि इसने कहीं जातियों वाली सियासत बंद न हो जाए खैर इसका क्या असर रहेगा अर्याना रिपीट होगा नहीं होगा यह वक्त बताएगा जनता तै करेगा